हाँ तो बच्चों आज हम पढ़ने वाले हैं, तो कुछ बोल रहा था क्या?
सर आज
पढ़ने का मन नहीं है।
पढ़ाई नहीं करनी? Are you serious? मतलब बच्चे ऑनलाइन आए हैं, एक तो हफ्ते हफ्ते भर में मेरी वीडियो आती है, उन्हें descriptive paragraph सीखना है और तुझे पढ़ने का मन नहीं है।
मूवी दिखा दीजिए।
क्या करना है तुझे?
सर
मूवी दिखा दीजिए।
मूवी देखनी है, मतलब मूवी देखने के लिए मैं तुझे पढ़ाऊं ना? देख रहे हो, देख रहे हो गधे को। चल ठीक है, बात मान लेते हैं इसकी, कोई बात नहीं। तुम लोग थोड़ा इधर आओ, इधर आओ, इधर आओ। देखो कैसे इस गधे को मैं मूवी दिखाकर descriptive paragraph लिखना सिखाऊंगा। अभी तुम्हारे सामने दिल, दिमाग और मन एकदम खोल के बैठना और देखो कैसे पिक्चर देखते देखते descriptive paragraph हम सीखेंगे इस वीडियो में। तो कैमरामैन साहब, बच्चों के लिए रंगारंग कार्यक्रम लगाया जाए। तो आज की जो हमारी पहली मूवी है वो हम ये देखने वाले हैं और I think कि आप सभी ने ये मूवी जरूर देख रखी होगी। जी हाँ, ये मूवी हमारे थाला यानी एम एस धोनी के ऊपर है। इस मूवी को देखने के बाद हमने ये जाना कि इस मूवी में क्या-क्या बताया गया है। इस मूवी में हमें एम एस धोनी का बर्थ यानी जन्म कहाँ हुआ था, कब हुआ था, ये दिखाया गया है। उनकी स्कूल लाइफ कैसी रही, आपने देखा होगा कि शुरुआत में वो एक गोलकीपर बनना चाहते थे लेकिन बाद में वो एक विकेट कीपर बन गए। वो हमें इस मूवी में दिखाई गई है। उनका स्कूल लाइफ कैसा रहा, उनका स्ट्रगल, उन्होंने क्रिकेटर बनने के लिए क्या-क्या स्ट्रगल किए वो भी दिखाया गया है। उनके अचीवमेंट्स क्या-क्या रहे, उन्होंने टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जीते, फिफ्टी फिफ्टी वर्ल्ड कप जीते, बहुत सारी चैंपियन ट्रॉफीज जीती, आईपीएल के बहुत सारे टाइटल्स इन्होंने जीते, तो ये भी हमें इसमें दिखाया गया है। ऐसी ही एक मूवी है मैरी कॉम। मैरी कॉम को प्रियंका चोपड़ा ने बनाया। प्रियंका चोपड़ा एक्टर हैं, मैरी कॉम एक इंडियन बॉक्सर हैं। उनके लाइफ के ऊपर भी एक मूवी बनी है। उस मूवी में भी हमें मैरी कॉम का बर्थ यानी जन्म कब और कहां हुआ था, उनकी स्कूल लाइफ कैसी थी, उनका स्ट्रगल क्या-क्या रहा, उनके अचीवमेंट्स क्या रहे, उन्हें कौन-कौन से अवार्ड्स मिले, टाइटल कौन-कौन से मिले, ये सारी चीजें हमें इन मूवीज में दिखाई गई हैं। कभी आपने सोचा इस मूवीज को क्या कहते हैं? अब ऐसी मूवीज जिस मूवी में किसी इंसान के बर्थ यानी जन्म से लेकर अब तक की सारी चीजें दिखा दी जाएं, ऐसी मूवीज को हम बायोपिक कहते हैं, यानी वीडियो ऑन लाइफ, किसी की जिंदगी के ऊपर वीडियो बना देना। लेकिन अगर हम किसी के जिंदगी, किसी इंसान के बारे में लिखकर बताएं तो इसे हम बायोग्राफिकल स्केच कहते हैं, यानी descriptive paragraph on person. And that's what we gonna study in this particular video. तैयार हो? बिल्कुल तैयार हो गए। So hello everyone, this is your host and mentor Prem Pandey, welcoming you all to another exciting video on your favourite channel Educational Hix. कैसे हो मेरी जान? मस्त मरामा। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है और अगर नए हो, पहली बार आ रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को भी जरूर दबाएं ताकि हमारी वीडियोस आपको लगातार और हर बार मिलती रहे। क्लास नाइन्थ के राइटिंग सेक्शन, इंग्लिश के पेपर में राइटिंग सेक्शन में आने वाला सबसे पहला क्वेश्चन जो आपको पांच नंबर दिला के जाएगा, उस क्वेश्चन को आप कैसे फोड़ोगे, descriptive paragraph का ट्रिक क्या है, वो आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। कोई ज्ञान नहीं, कोई फिलोसफी नहीं, एग्जाम में बैठते ही कैसे इन क्वेश्चंस को करते हैं वो आज हम सीखने वाले हैं। So without wasting much of your time, let's get started. इस वीडियो में हम तीन पॉइंट्स के बारे में बात करेंगे। नंबर वन, इस बार के इंग्लिश के Term 1 के एग्जाम में आपको कौन सी वैरायटी का क्वेश्चन देखने को मिलेगा, मतलब descriptive paragraph का कौन सा क्वेश्चन आप इस बार के एग्जाम में देखोगे, ठीक है, नंबर वन। दूसरा मैं आपको बताऊंगा कि भाई जिस तरीके का descriptive paragraph आपके इस बार के एग्जाम में आ रहा है उसकी ट्रिक क्या है करने की। जी हाँ, अभी हम लोग सोचते हैं कि अगर हमें ऐसे लिखना हुआ, हमें पैराग्राफ लिखना हुआ तो हमें केवल याद करके ही हम लिख सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। मैं आपको ट्रिक्स बताऊंगा, मैं आपको वो पंच लाइंस बताऊंगा जिसको अगर आपने एग्जाम में लिख दिया ना, एग्जामिनर आपको फुल मार्क्स दिए बिना नहीं रह पाएगा, दैट्स माय गारंटी। और थर्ड पॉइंट मैं बात करूंगा कि जो मैं आपको ट्रिक बताऊंगा descriptive paragraph को करने का, वो ट्रिक काम कर रहा है या नहीं, इस चीज को भी हम चेक करेंगे दो क्वेश्चंस करके। जी हाँ, एक नहीं बल्कि दो दो सैंपल क्वेश्चंस आपके सामने करके दिखाऊंगा, तो वीडियो के लास्ट तक बने रहना, बहुत ही धमाकेदार है, पांच नंबर लेके जाओगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम फर्स्ट पॉइंट पर बात करेंगे कि भाई कौन से वैरायटी के क्वेश्चन इस बार के Term 1 के एग्जाम में हमें मिलेगा। देखो, descriptive paragraph तीन तरीके के होते हैं। सबसे पहला descriptive paragraph on a place, किसी प्लेस को आपको डिस्क्राइब करना होगा। Descriptive paragraph on a event, आपको किसी इवेंट, किसी शादी समारोह, किसी बर्थडे पार्टी को डिस्क्राइब करना होगा। एक तीसरे तरीके का होता है descriptive paragraph ऑन पर्सन, और केवल यही वाला वैरायटी आपके इस बार के एग्जाम में आने वाला है। जी हाँ, आपको प्लेस और इवेंट को डिस्क्राइब करने को नहीं बोलेगा, केवल पर्सन, केवल इंसान को डिस्क्राइब करने के लिए आपको इस बार के एग्जाम में दिया जाएगा। अब कैसे इंसान को डिस्क्राइब करना है, केवल दो तरीके के इंसान। Number one, the person you know, एक ऐसे इंसान को आपको डिस्क्राइब करना होगा जिसे आप जानते हो। जैसे क्वेश्चन कुछ इस तरीके के हो सकते हैं कि your mother is very intelligent, describe your mother to your school friends. ठीक है, आपकी जो माँ है वो बहुत ही समझदार है और इसलिए आपको descriptive paragraph लिखना है अपने मदर के ऊपर। आपको एक क्वेश्चन ऐसा भी दिया जा सकता है कि your father is very idle father, write a paragraph on your father. अब आपको यहां पर अपने पापा, अपने फादर के ऊपर पैराग्राफ लिखना है। एक क्वेश्चन ऐसा भी आ सकता है कि your friend is very polite and gentle to you, आपका फ्रेंड आपसे बहुत ही प्रेम से रहता है, write a paragraph on your फ्रेंड। आपको अपने स्कूल टीचर के ऊपर पैराग्राफ लिखने को आ सकता है, आपके फेवरेट टीचर, आपके फेवरेट डांसर, आपके फेवरेट सिंगर, ऐसे क्वेश्चंस आपको दिखने को मिल सकते हैं इस बार के एग्जाम में। ये तो हो गया फर्स्ट वैरायटी ऑफ क्वेश्चन। अब ऐसे क्वेश्चंस जिनमें आपको ऐसे इंसान को डिस्क्राइब करना हुआ जिसको आप पर्सनली जानते हो, तब आपको क्या लिखना है? आपको उस इंसान के फेशियल फीचर्स, मतलब दिखने में कैसा है, उसकी पर्सनालिटी कैसी है और उसका बिहेवियर कैसा है, उसकी क्वालिटीज क्या है, केवल इन्हीं तीन चीजों के बारे में लिखना है। समझ में आया? एक दूसरे तरीके का क्वेश्चन भी आ सकता है, आपको किसी ऐसे इंसान को डिस्क्राइब करना होगा जिसे पूरी दुनिया जानती है, आप भी जानते हो, साथ-साथ में पूरी दुनिया जानती है, पर्सन हुम वर्ल्ड नोज। जैसे आपको ऐसे क्वेश्चन आ सकते हैं कि भाई कोई फेमस इंडियन साइंटिस्ट है, जैसे सीवी रमन हो गए, उनके बारे में आपको पैराग्राफ लिखना आ सकता है। आपको किसी फेमस इंडियन क्रिकेटर, किसी स्पोर्ट्स पर्सन के ऊपर लिखने को आ सकता है, मदर टेरेसा, गांधी जी, नेहरू जी, आपको किसी फेमस पर्सनालिटी के ऊपर भी डिस्क्राइब करने के लिए पैराग्राफ आ सकता है। याद रहे, सेकेंड टाइप ऑफ जो क्वेश्चन है, the person whom world knows, उसमें आपको उस इंसान के जन्म से लेकर अब तक के सभी मेजर इवेंट्स, यानी उसका जन्म कब हुआ, उसकी स्ट्रगल कैसी रही, उसका स्कूल लाइफ कैसा रहा, उसने क्या-क्या अचीवमेंट्स पाए, केवल ये लिखना है। उसके फेशियल फीचर, पर्सनालिटी और बिहेवियर से कोई फर्क नहीं पड़ता। जो सेकेंड वैरायटी ऑफ क्वेश्चन हम देखेंगे जिसमें आपको किसी फेमस पर्सन को डिस्क्राइब करना होगा, उसमें आपको हिंट भी दिया होगा। जी हाँ, सारी जरूरी इंफॉर्मेशन हिंट के तौर पर आपको क्वेश्चन में ही दे दी गई होगी, बस आपको उस हिंट को पैराग्राफ में कन्वर्ट करना है, लाइंस में लिखना है। 100 टू 120 वर्ड्स लिख दिया आपने, आपका पैराग्राफ कंप्लीट है। तो दो तरीके के क्वेश्चन, पहला पर्सन you know, एक ऐसा इंसान जिसे आप जानते हो उसके ऊपर पैराग्राफ लिखना है, और दूसरा एक ऐसा इंसान जिसे दुनिया जानती है उसके ऊपर आपको पैराग्राफ लिखना है। तो ये तो बात हो गई कि भाई किस तरीके के क्वेश्चंस इस बार के एग्जाम में आने वाले हैं। अब हम बात करेंगे कि वो ट्रिक, वो तरीका क्या है जिनसे आप इन दोनों क्वेश्चंस को, इन दोनों तरीके के क्वेश्चंस को बड़ी आसानी से करके ले आओगे। दैट्स माय प्रॉमिस. तो सीधा ट्रिक पर चलते हैं। एक छोटी सी चीज मैं तुम्हें बताना चाहूंगा, ट्रिक जानने से पहले ये तीन बातें हमेशा ध्यान रखना descriptive paragraph के बारे में। आप किसी भी तरीके के descriptive paragraph लिख रहे हो, नंबर वन आपको ये याद रखना है कि भाई हमेशा पैराग्राफ केवल सिंपल प्रेजेंट टेंस में होता है या सिंपल पास्ट टेंस में होता है, यानी केवल वर्ब की फर्स्ट फॉर्म या वर्ब की सेकंड फॉर्म का यूज हमें करना है। दूसरी बात यह भी जान लो कि आप जिस भी पर्सन, जिस भी इंसान के बारे में आप लिख रहे हो, उसके बारे में आपको केवल फैक्ट्स लिखना है, जो सही बातें हैं केवल वही लिखनी है। जैसे उसका हेयर्स कैसा है, उसकी लिप्स कैसी है, उसकी वॉइस कैसी है, वो टॉल है, शॉर्ट है, जो सही बातें हैं केवल वही लिखनी है। आपका ओपिनियन क्या है उस पर्सन के बारे में, इससे एग्जामिनर को घंटा फर्क नहीं पड़ता, वो आपको नंबर नहीं देगा। तो आप केवल वही चीजें लिखना, जिस भी इंसान के बारे में आप लिख रहे हो केवल सच बातें लिखना। तीसरी और आखिरी चीज कि भाई पैराग्राफ लिखते टाइम हम एक्टिव वॉइस और पैसिव वॉइस का यूज बड़ी कन्वेंटली, बड़ी ही आसानी से कर सकते हैं। मान लो तुम्हें अगर लिखना हुआ एवरीवन लाइक्स हर, सभी लोग उसे पसंद करते हैं, तो तुम इस सेंटेंस को ऐसे भी लिख सकते हो कि she is liked by all, उसे सब लोग पसंद करते हैं। बात एक ही है, बस एक्टिव का पैसिव कर दिया, जिससे हमारा सेंटेंस बड़ा ही इंप्रेसिव दिखने लगा। ये तीन बातें याद रहेगी, आप descriptive paragraph ताबड़तोड़ तरीके से कर लोगे ना। हम फर्स्ट टाइप ऑफ क्वेश्चन को करना सीखते हैं, the paragraph on the person whom you knows. अगर आपको किसी ऐसे इंसान के बारे में पैराग्राफ लिखने को आता है जिसे आप जानते हो, जिसे आप पर्सनली जानते हो, तो उसे कैसे लिखोगे? देखो नंबर स्टेप वन हमारा, जैसे ही आप क्वेश्चन को देखते हो ना, find out the person about whom you have to write paragraph. आपको उस इंसान को क्वेश्चन में से ढूंढना है जिसके बारे में आपको पैराग्राफ लिखना है। एक एग्जांपल देता हूं, ये रहा आपके सामने क्वेश्चन, फटाफट तीन सेकंड का टाइम दूंगा, पता लगाओ कि किसके बारे में आपको पैराग्राफ लिखना है। थ्री टू वन। ऑब्वियसली अपने ग्रैंड मदर के बारे में पैराग्राफ लिखना है मेरे भाई, ठीक है। एक बार हमने पता लगा लिया कि अपने दादी माँ के ऊपर हमें पैराग्राफ लिखना है। अब आंसर लिखना स्टार्ट करो। आपका आंसर स्टार्ट होगा एक बहुत ही धमाकेदार इंप्रेसिव लाइन से। इंट्रोडक्शन जो होगा, जो पहली लाइन होगी, बहुत ही धमाकेदार, बहुत ही इंप्रेसिव लाइन होनी चाहिए ताकि एग्जामिनर एक अच्छे माइंडसेट से आपकी कॉपी चेक करे। आप क्या लाइन लिखोगे? देखो क्वेश्चन कोई भी आए, चाहे पापा पे, चाहे मम्मी पे, चाहे दादी पर, चाहे फ्रेंड पर, आपकी लाइन क्या होगी याद कर लो, रट लेना, ठीक है। First line, without any doubt my dash is the most important person in my life and the most powerful individual I know. अब ये जो लाइन है ना, ये सभी पर फिट हो जाती है। आप इस डैश में, इस खाली स्थान पर आप अपने फादर को भर सकते हो, आप अपने मदर को भर सकते हो, आप अपने grand mother, grand daughter, grand father, जो भी पैराग्राफ आपके लिए आता है वो आप यहां पर फिल कर देना। जैसे मान लो दादी के लिए आ गया तो आप क्या लिखोगे, आप लिखोगे without any doubt my grandmother is the most important person in my life and the most powerful individual I know. ठीक है, हो गया हमारा इंट्रोडक्टिव लाइन हो गया। अच्छा मान लो तुम्हारे फ्रेंड के ऊपर लिखने को आ गया तो तुम क्या कहोगे, I have many friends of them dash, जो भी आपके दोस्त का नाम हो, रमन, मोहित, सोहित, कोई भी नाम हो। जैसे मेरे फ्रेंड का नाम है विपिन तो मैं लिख दूंगा I have many friends of them Vipin is my best friend, he is the friend I have always longed for. ठीक है, फ्रेंड के लिए आते हैं तो आप ये दूसरी वाली लाइन लिखोगे। आपकी किसी रिलेटिव, फादर, मदर, डॉटर के लिए आता है तो आप ऊपर वाली लाइन लिखोगे। मान लो किसी आपके फेवरेट टीचर के ऊपर आ गया कि आप अपने फेवरेट टीचर के ऊपर पैराग्राफ लिखो तो क्या लिखोगे, my favourite teacher is, favourite teacher का नाम लिख देना, my favourite teacher is Mrs Suleman. ठीक है, सी इज या he is very caring and intelligent teacher, ऐसे आप स्टार्ट कर सकते हो। तो ये तो हो गई हमारी इंट्रोडक्टिव लाइन की भैया ऐसे पैराग्राफ ऐसे पर्सन पर लिखने के लिए अगर हमें पैराग्राफ आ गया जिसे हम जानते हैं तो हम स्टार्ट करेंगे इन लाइंस से। ठीक है, स्टेप वन, उस इंसान को पहचानो जिसके बारे में पैराग्राफ लिखना है। स्टेप टू, ये इंट्रोडक्टिव लाइन यूज करो। स्टेप थ्री, अब आपको प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में उनके फेशियल फीचर्स के बारे में डिस्क्राइब करना है। मतलब मतलब सबसे पहले आप उनकी हाइट के बारे में डिस्क्राइब कर सकते हो, वो शॉर्ट हैं, टॉल हैं, मीडियम हाइटेड हैं, उनकी हाइट कैसी है। ठीक है, अब आप उनके बिल्ड के बारे में, उनकी बॉडी कैसी है, थिन है, फैट है, ठीक है, या प्लम्प है, मतलब ठीक ठाक दिखती हैं, कैसी है उनकी बिल्ड, उनकी बॉडी कैसी है, आप उसके बारे में लिख दो प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में। ठीक है, उसके बाद आप उनको हेयर्स को डिस्क्राइब करो कि उनका हेयर्स कैसा है, उनका हेयर्स ब्लैक है, ब्राउन है, ग्रे कलर का है, ग्रे मतलब व्हाइट कलर का है। ठीक है, उसके बाद आप उनके आईज को डिस्क्राइब करो। आईज को डिस्क्राइब करने के लिए आप कह सकते हो कि उनकी आईज बड़ी है, बिग आईज है, स्मॉल आईज है, ठीक है, या कनिंग आईज हैं, आप ब्राउन आईज हैं, ब्लू आईज हैं, आप आईज को डिस्क्राइब कर लो। उसके बाद आईज के बाद आप उनके कॉम्प्लेक्शन, चेहरे का रंग कैसा है, फेयर है, ब्राउन है, लाइट ब्राउन है, पेल है। पेल का मतलब होता है भुना हुआ, जो सन के कलर का रंग होता है, आपने देखा होगा कई लोगों को। ठीक है, तो आप उनके रंग के बारे में लिखो, उनका अपीयरेंस कैसा है, वो स्मार्ट है, वो गुड लुकिंग है, हैंडसम है या अगली है, कैसे दिखते हैं वो, उसके बारे में लिखो एक दो लाइन। अब ऐसे ऐसे लिखते लिखते आप लास्ट में उनके उनके क्वालिटीज के बारे में लिखो कि भैया वो इंटेलिजेंट है, सिंसियर है, सॉफ्ट स्पोकन है, ऑनेस्ट है, सेल्फिश है, कैसे हैं वो। अब अगर आप इतनी क्वालिटीज को लिखोगे ना, ऑलरेडी 60 से 70 वर्ड आपका पूरा हो जाएगा, आपको केवल 100 वर्ड्स लिखना है। ठीक है, स्टेप थ्री भी हमने देख लिया। स्टेप वन, उस इंसान को ढूंढो जिसके बारे में लिखना है। स्टेप टू, जो इंट्रोडक्शन लाइन मैंने आपको बताई वो लिखो। स्टेप थ्री, इन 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 क्वालिटीज के बारे में प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में लिख डालो। जैसे अगर मेरी दादी माँ की जो हेयर्स हैं वो ग्रे हेयर हैं, तो तुम लिखोगे कि शी हैज ग्रे हेयर्स, ठीक है, she has big eyes, she is medium heighted. ऐसे ऐसे सेंटेंसेस लिख दो, आराम से पूरे हो जाएंगे आपके। अब स्टेप फोर, आपको वो लिखना है कि भाई जिस इंसान के बारे में तुम लिख रहे हो वो तुम्हारे लिए क्या है, मतलब वो कैसे तुम्हारी मदद करता है। जैसे मेरी दादी माँ, she takes me to the bus stand, वो मुझे बस स्टैंड पर ले जाती है मुझे छोड़ने के लिए, ठीक है। She helps me, she helps me in my studies. तो आप अपनी बॉन्डिंग बताओ कि आप उनसे कैसे रिलेटेड हो, एक दो लाइन इसके बारे में लिख दो। नाउ स्टेप फाइव, ये होगा हमारा क्लोजिंग लाइन, कंक्लूडिंग लाइन, आखिरी का लाइन। शुरुआत का लाइन मैंने आपको बताया, अब आखिरी की लाइन में क्या करोगे, कोई भी पैराग्राफ आए एक ऐसे इंसान के ऊपर जिसे आप जानते हो, तो आपकी जो लास्ट लाइन होगी वो कैसी होगी, आप ऐसे कह सकते हो, I pray to God to bless upon our company forever. मैं भगवान से प्रार्थना करूंगा कि भगवान हमारी जोड़ी सलामत रखे, या I pray to God to make him या her happy throughout the life, ठीक है। आप इस तरीके से उस पैराग्राफ का अंत कर सकते हो। ये तो हमने स्टेप्स जान लिया कि भाई कौन से स्टेप्स होंगे, ट्रिक्स क्या है कि हम ऐसे पैराग्राफ को लिख सके। अब मैं आपको एग्जांपल देता हूं, ठीक है। जैसे क्वेश्चन आ गया आपके दादी के ऊपर लिखने के लिए, आपके दादी के ऊपर आपको पैराग्राफ लिखना है, क्वेश्चन आपने पढ़ा कि दादी के ऊपर लिखना है, ठीक है। अब मेरे ट्रिक से इंट्रोडक्टरी लाइन याद कर लो, नीचे वाली लास्ट वाली लाइन याद कर लो, बीच में क्या लिखना है जो मैंने बताया, आप कुछ ऐसे आंसर लिख पाओगे, ठीक है। ये आंसर मैंने लिखा है, मैंने अपने ट्रिक्स पर लिखा है, ठीक है। देखो शुरुआत में मैंने लिखा है कि without any doubt my grandmother is the most important person in my life and the most powerful individual I had ever met या I know, ठीक है। तो शुरुआत की लाइन हमने लिख दी, आराम से थर्टी वर्ड तो शुरुआत की लाइन में ही हो गया। अब बीच की लाइन में हमने उनके फेशियल फीचर्स, वो दिखती कैसी हैं उसको डिस्क्राइब किया है। मैंने लिखा है कि like all grandmothers my grandmother is also old, ठीक है। शी हैज रिंकल्स, झुर्रियां पड़ गई हैं उनके चेहरे पर। She has grey hairs, she is medium heighted and plump lady. मैंने उनके फेशियल फीचर्स के बारे में डिस्क्राइब किया है, ठीक है। आप देख सकते हो मैंने साफ साफ लिखा है she has grey hairs, she is medium heighted and plump lady. उसके बाद मैंने कहा है कि she wakes up early in the morning, she takes bath and pray to God. उसके बाद भी मैंने बहुत सारी चीजें जो भी लिखी है, मैंने सारी चीजें प्रेजेंट इंडेफिनिट में लिखी है, ठीक है। शुरुआत की लाइन जो मैंने बताई, बीच में केवल उनके फीचर्स को डिस्क्राइब करो, उनके हेयर्स, उनके आईज, उनके चेहरे के बारे में, उनके हाइट के बारे में, उनके बॉडी के बारे में, ये सब डिस्क्राइब करो। और लास्ट में देखो, मैंने लास्ट की लाइन में भी, लास्ट से थोड़ा ऊपर की लाइन में देखो मैंने लिखा है कि she takes me to the bus stand, वो मुझे बस स्टैंड पर ले जाती है। शी इज माई फ्रेंड, वो मेरे लिए एक बेस्ट फ्रेंड है, वो मेरे लिए एक मेंटर का काम भी करती है, ठीक है, as I can share anything to her. अब यहां पर हमने अपनी बॉन्डिंग बताई है कि मेरी दादी से मेरा क्या कनेक्शन है, मैं कितना क्लोज हूं अपने दादी के। उसके बाद मैंने लास्ट में वही लाइन लिख दी है कि I pray to God she will always be happy या she always be happy in her life. इस तरीके से हमारा descriptive paragraph ऑन पर्सन जिसे हम जानते हैं कंप्लीट हो गया। नाउ अब हम second type of descriptive paragraph को करना सीखेंगे, इसका ट्रिक सीखेंगे। मैं आपको वो लाइंस बताऊंगा, अगर इन लाइंस को आप लिखकर आ गए ना तो कैसा भी क्वेश्चन आए आपको फुल मार्क्स मिलेगा। जी हाँ बिल्कुल ध्यान से सुनना, ठीक है। देखो जो दूसरे तरीके का descriptive paragraph आ सकता है वो किसी फेमस पर्सन के ऊपर लिखने को आ सकता है, किसी ऐसे इंसान के ऊपर लिखने को आ सकता है जिसको पूरी दुनिया जानती है। हो सकता है वो फेमस क्रिकेटर हो, एम एस धोनी, विराट कोहली, सचिन तेंदुलकर, हो सकता है वो कोई फेमस साइंटिस्ट हो, सीवी रमन हो गए, ठीक है, उसके बाद बसु जी हो गए हमारे, एपीजे अब्दुल कलाम हो गए, कोई कोई फेमस फ्रीडम फाइटर के ऊपर महात्मा गांधी, सुभाष चंद्र बोस, ठीक है, नेहरू जी के ऊपर लिखने को आ सकता है, कोई फेमस सिंगर, कोई फेमस डांसर, इन सब के ऊपर भी आपको पैराग्राफ लिखने को आ सकता है। और याद रहे ऐसे क्वेश्चंस में ना आपको हिंट्स दिए गए होते हैं। जी हाँ, आपको मदद करने के लिए, आपको ऐसा तो है नहीं कि सब कुछ याद है आपको कि महात्मा गांधी कब पैदा हुए थे, कहां पैदा हुए थे। किसी भी इंसान के बारे में आएगा तो आपको ऐसा तो है नहीं ना कि सब कुछ याद है, वो कब पैदा हुए, कहां पैदा हुए, उन्होंने क्या क्या किया अपनी लाइफ में, ये सब आपको याद तो है नहीं। तो इसलिए उन्होंने क्वेश्चन में हिंट दे रखे होते हैं वो लोग। आपको हिंट की मदद करनी है, हिंट की मदद लेनी है और सेंटेंसेस बनाने हैं, बस इससे ज्यादा कुछ नहीं करना है, ठीक है। तो सेकंड टाइप ऑफ क्वेश्चन को करना सीखते हैं, सीधा ट्रिक समझते हैं और ट्रिक से क्वेश्चन को करते हैं, ठीक है। मान लो यही क्वेश्चन तुम्हारे सामने आ गया, अब इस क्वेश्चन को पढ़कर तुम्हें सीधा सीधा पता चल रहा है ये क्वेश्चन किसके बारे में लिखना है, हमें ए आर रहमान के बारे में लिखना है। ए आर रहमान एक सिंगर है, मैं आपको बता दूं, एक सिंगर है, एक म्यूजिशियन है वो, ठीक है, बहुत बहुत, बहुत कुछ काम करते हैं वो एक्चुअल में। तो सिंगर एंड म्यूजिशियन उनका मेन काम है। इनके बारे में हमको लिखना है, नीचे हिंट भी दिया गया है। अब फटाफट हम इस क्वेश्चन को करना स्टार्ट करेंगे, ठीक है। आंसर लिखना शुरू करो। आंसर में जो सबसे पहली लाइन होगी, किसी भी फेमस पर्सन के ऊपर अगर आप descriptive paragraph लिख रहे हो तो पहली लाइन क्या होनी चाहिए, सबसे पहली लाइन में उसका नाम लिखो। जैसे मान लो मैं ए आर रहमान के बारे में लिख रहा हूं तो मैं लिखूंगा A R Rahman is a, अब वो क्या है वो भी लिखो तुम, is a musician and singer, ठीक है। अब वो कहां पैदा हुए और कब पैदा हुए ये पहली लाइन में होनी चाहिए। जैसे A R Rahman is a singer and musician who was born on, किस डेट को पैदा हुए एंड कहां पैदा हुए, ये आपकी पहली लाइन में कंप्लीट हो जाएगा। आप किसी भी फेमस पर्सन के बारे में लिखना आए ना तो पहली लाइन में सिर्फ यही लिखोगे। ए आर रहमान की जगह अगर हमें महात्मा गांधी के ऊपर लिखना होता तो क्या लिखते हम, Mahatma Gandhi is one of the freedom fighter, ठीक है, he was born on कहाँ पैदा हुए थे, कब पैदा हुए थे, बस इतना लिख दो। पहली लाइन हमारी कंप्लीट। स्टेप वन सीख गए। अब सेकंड स्टेप पर आते हैं। सेकंड स्टेप पर अब हमें हिंट की मदद लेनी है, हमें हिंट को देखना है। हिंट को देखो और हिंट में जो लिखा है ना उसको बस सेंटेंस बना दो प्रेजेंट इंडेफिनिट या पास्ट इंडेफिनिट में, बस और कुछ नहीं करना है आपको, बस हिंट का सेंटेंस बनाते जाना है। और ऐसा नहीं है कि सारे हिंट के ही सेंटेंसेस बनाओगे, एक दो सेंटेंस आप अपने मन से भी उनके बारे में बताओ। ऐसा तो है नहीं ना कि आप किसी के बारे में जानते नहीं हो। महात्मा गांधी के बारे में जानते हो ना, बिल्कुल जानते होगे यार, तो एक दो लाइन अपने मन से भी ऐड करो। हिंट से बस तुम्हें मदद के लिए दिया गया है, ऐसा नहीं है कि तुम पूरे हिंट को ही उतार दो, नहीं, नंबर नहीं मिलेगा। पहला पहला लाइन क्या लिखोगे मैंने बता दिया। दूसरे में आपको क्या करना है, हिंट से हिंट देखो, हिंट से वही लाइन बना दो। सिंपल प्रेजेंट या सिंपल पास्ट में ये लाइन होनी चाहिए, सिंपल प्रेजेंट टेंस या सिंपल पास्ट टेंस में, मतलब वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यूज करनी है और वर्ब की सेकंड फॉर्म, बस, ठीक है। Is, am, are, was, were, इन्हीं सबका यूज करोगे, इसके अलावा कुछ भी नहीं। तो ये भी हमने देख लिया। अब थर्ड स्टेप, अगर उनका कोई निक नेम है, जैसे हम महात्मा गांधी को बापूजी कहते हैं, तो हम लिख सकते हैं कि Mahatma Gandhi is also known as father of nation, ठीक है, या बापूजी। ए आर रहमान को हम मोजार्ट ऑफ मद्रास कहते हैं, तो हम ये लिख सकते हैं A R Rahman is also known as the Mozart of Madras. पहला लाइन मैंने बता दिया। दूसरा, हिंट में जो जो लिखा है बस उसको सेंटेंस में कन्वर्ट करते जाओ। तीसरा, उनका अगर कोई निक नेम है तो निक नेम के बारे में लिखो। और चौथा, वो किस चीज के लिए फेमस है। भाई इतना फेमस पर्सन है तो किसी ना किसी चीज के लिए फेमस होगा ही। जैसे हमारे ए आर रहमान किस चीज के लिए फेमस है, ये अपने गानों में ना इलेक्ट्रॉनिक म्यूजिक ऐड करते हैं, बीच बीच में इलेक्ट्रॉनिक म्यूजिक, जैसे बोला D D D D D J D D D D D J, इसी को इलेक्ट्रॉनिक म्यूजिक कहते हैं। तो ए आर रहमान इसी के लिए फेमस है, ठीक है। तो आप इसको लिख सकते हो कि A R Rahman is famous for integrating electronic music in his songs. अब जिस भी पर्सन के बारे में आए वो किसी ना किसी चीज के लिए तो फेमस होगा। Virat Kohli is famous for his consistency and good batting style. M S Dhoni is famous for his cool captaincy, ठीक है। तो वो किस चीज के लिए फेमस है, चौथा स्टेप। और पांचवें में आपको लिखना है कि भैया उन्होंने क्या-क्या अवार्ड्स पाए। अवार्ड्स के बारे में आपको हिंट्स में दिया होगा कि उन्होंने क्या-क्या अवार्ड्स पाए, उन्होंने अपनी लाइफ में क्या-क्या अचीवमेंट्स पाए। अवार्ड्स और अचीवमेंट्स के बारे में आपको दो तीन लाइन लिख देनी है। और आखिरी की जो लाइन होगी, ध्यान से लिखना आखिरी की लाइन, अगर जिस इंसान के बारे में लिख रहे हो वो अगर जिंदा है तब तुम्हारी आखिरी की लाइन क्या होगी, ये लिख सकते हो कि men like him are hard to find या women like him are hard to find, मतलब इनके जैसा इंसान मिल पाना बहुत ही मुश्किल है। अगर वो जिंदा इंसान है, उसके बाद अगर तुम जिसके बारे में लिख रहे हो अगर वो जिंदा है, अभी भी जी रहा है, तो तुम उसके बारे में लिखोगे कि मेन या विमेन लाइक हिम या her are hard to find, ठीक है, समझ आया। लेकिन अगर ऐसे इंसान के बारे में लिख रहे हो जो अभी तक गुजर चुका है, मान लो महात्मा गांधी के बारे में लिख रहे हो, तो तुम्हारी जो लास्ट लाइन होगी वो क्या होगी, Mahatma Gandhi was died in और डाइड ऑन, किस डेट को मरे और क्यों मरे, due to corona, due to cancer, due to heart attack, due to किस लिए मरे, ठीक है। तो ये हो गई हमारी पूरा स्टेप कि हम जो second type of descriptive paragraph है उसको कैसे लिखेंगे। अब मैं आपको एग्जांपल दिखाता हूं, एक एग्जांपल लेते हैं। क्वेश्चन आपके सामने दिख रहा है, आप देख सकते हो क्वेश्चन ए आर रहमान के ऊपर हमें डिस्क, descriptive paragraph लिखना है। मैं आपको यह दिखाऊंगा कि जो मैंने ट्रिक बताई है वो काम कर रही है कि नहीं। देखो मैंने आपको बताया था पहली लाइन नाम लिखो, देखो लिखा गया है कि A R Rahman is an, क्या है वो, is an Indian composer, singer, song writer, musician, producer, वो जो जो भी हैं, ठीक है, वो लिख दिया हमने। अब देखो मैंने लिखा है वो कहां पैदा हुए हैं, who was born on 6 January in Chennai, ठीक है, हमने ये भी लिख दिया आपको, आपके लिए। तो भैया पहली लाइन तो हमारी मैच कर गई, जैसा मैंने बताया था वैसे ही मैंने लिखा है। अब उसके बाद आपको हिंट देखना है, हिंट से एक दो लाइन बनाओ। जैसे यहां पर देखो लिखा गया है कि he is graduated from Trinity College, Oxford University, ये सब मैंने हिंट से लिया है। मैंने एक दो लाइन अपने मन से भी मिलाई है, जैसे आ, मुझे ये पता था कि उन्हें मोजार्ट ऑफ मद्रास कहा जाता है, तो मैंने उनका निक नेम लिख दिया कि भाई he is also known as the Mozart of Madras, या हिज एक्सटेंसिव वर्क, उनका जो कार्य था वो उनके लिए एक निक नेम भी लेकर आया था मोजार्ट ऑफ मद्रास, ठीक है। तो जैसा जैसे मैंने बताया था वैसे वैसे ही ये पूरा पैराग्राफ लिखा है, बस आप उन स्टेप्स को फॉलो करो, इजीली इन पैराग्राफ्स को तुम कर ले जाओगे, ठीक है। उसके बाद मैंने लिखा है वो क्यों फेमस थे, ये देखो लिखा है मैंने, he is famous in integrating Indian classical music with electronic music, ठीक है। फिर मैंने आपको बताया था कि अवार्ड्स और अचीवमेंट्स के बारे में लिखोगे, देखो लिखा गया है कि he is the recipient of the Padmashri and the Padma Bhushan, ठीक है। उसके बाद मैंने बताया था आपको कि लास्ट में तुम लिखोगे कि भाई आ, उनके जैसा इंसान मिल पाना बहुत मुश्किल है। ए आर रहमान अभी जिंदा हैं, इसलिए हमने लिख दिया man like him are hard to find. अगर ए आर रहमान मर गए होते तो हम उनका डेथ का डेट लिखते कि वो कब मरे, कैसे मरे, वो हम लास्ट लाइन में लिख देते, ठीक है। तब हम ये नहीं लिखते man like him are hard to find, got it. तो ये रहा हमारा second type of descriptive paragraph. और इस पूरे वीडियो में हमने दो तरीके के descriptive paragraph देखे जो आपके इस बार के एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। एंड आई होप आपको बहुत अच्छे समझ में आ गया होगा। यार मैं जितना तोड़ मरोड़ के रूल्स बना सकता था, ट्रिक्स बना सकता था, वो मैंने इस वीडियो में आपके लिए बनाई है। और इस वर्क के बदले मुझे बस एक चीज चाहिए यार कि अपना प्यार एक लाइक से जरूर दिखाएं और चैनल को शेयर करें। जितना ज्यादा शेयर करेंगे ना उतनी ज्यादा अपनी फैमिली बढ़ेगी और ऐसे ही धमाकेदार वीडियोस हम अपनी ही चैनल पर आपके लिए लाते रहेंगे। और एक बहुत बड़ा सरप्राइज है नेक्स्ट मंथ अक्टूबर में आपके लिए रिवील किया जाएगा। तब तक बने रहिए हमारे चैनल Educational Hix पर, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं एक और धमाकेदार वीडियो में, तब तक के लिए सत श्री अकाल और जय हिंद।
Hi, in this rapidly changing world जहां पर सब कुछ बदल रहा है, कोर्सेज बदल रहे हैं, पढ़ाई बदल रही है, सबसे बड़ा डाउट तो ये है कि जो आज हम पढ़ रहे हैं कहीं वो भी ना बदल जाए, कहीं वो भी हमें कल काम आना बंद हो जाए। क्या आज जो हम पढ़ रहे हैं कल वो हमें हमारे लिए पैसे कमा कर देगा या नहीं देगा? सबसे बड़ी डाउट ये है ना। तो क्यों ना कुछ ऐसा सीखें जो डेफिनेटली हमें कल पैसे कमा कर देगी। कुछ स्किल सीखते हैं, कुछ नई स्किल सीखते हैं, और वो भी अगर फ्री में मिल रही हो तो कौन नहीं सीखना चाहेगा। जी हाँ, Educational Hix के ढाई लाख सब्सक्राइबर होने पर मैं आप सभी के लिए एक बहुत ही धमाकेदार कोर्स, और वो भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट लेकर आ रहा हूं। वैसे ई लर्न मार्केट की वेबसाइट पर अगर आप जाओगे तो आपको ये कोर्स लगभग चौदह सौ पचहत्तर रुपए का है, लेकिन मैं आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड करवा रहा हूं, क्योंकि भाई हमारे ढाई लाख सब्सक्राइबर्स, ढाई लाख मेंबर्स पूरे हुए हैं यार। तो आपको करना क्या है, नीचे फटाफट इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक वेबसाइट मिलेगी और आपको उस वेबसाइट पर क्लिक करना है। बगल में जैसा पेज ओपन होकर आ गया है ना, बिल्कुल वैसा ही पेज आपके लिए ओपन होकर आ जाएगा। आपको क्या करना है, एनरोल नाउ पर क्लिक करना है। जैसे ही आप एनरोल नाउ पर क्लिक करते हो ना, तो आपको रजिस्टर करने को बोलेगा। मैंने रजिस्टर कर रखा है। रजिस्टर करने के बाद आप सीधा पेमेंट वाले ऑप्शन पे आ जाओगे। आप देख रहे हो चौदह सौ पचहत्तर रुपए का कोर्स है ये। आपको बस क्या करना है, एक Coupon Code डालना है, EDUHIX, EDUHIX, ठीक है, EDUHIX। जैसे आप अप्लाई करते हो, देख रहे हो आप, ये कोर्स पूरा जीरो रुपए का हो गया है। सीधा स्टार्ट लर्निंग पर आप क्लिक करो और ये कोर्स आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है। इसमें आपको लगभग 27 प्लस वीडियोस मिलेंगी, 10 आवर्स प्लस कंटेंट है, और बहुत सारी एक्सपीरियंस फैकल्टीज ने ना MS Excel को बिगिनिंग लेवल से लेकर एडवांस लेवल तक आपके लिए समझाया है। तो यार आप अगर 6, 7, 8, 9, 10 या किसी भी क्लास में हो ना, तो MS Excel जरूर सीख सकते हो और बिल्कुल मास्टरी कर सकते हो इसमें, क्योंकि भाई MS Excel कहीं पर भी काम आता है। आप अगर आगे चलकर अकाउंटेंट की जॉब करना चाहते हो, किसी भी कंपनी में जॉब करना चाहते हो ना, तो आपको MS Excel की जरूरत जरूर पड़ेगी। फटाफट जाओ, एफिलिएट लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है। मेरे Coupon Code EDUHIX को जरूर क्लिक करना, क्योंकि बिना Coupon Code के आपको ये चौदह सौ पचहत्तर पे करने पड़ेंगे। ठीक है, फटाफट जाओ लिंक पर क्लिक करो।